जयन साथियों मेरो नाम और अभाद वाल इंजन सोजय आज मैं कमांडर डिफेंस एकरडमी के माध्यम से सभी नौजवानों को एक बात बताना चाहता हूं तो कि बहुत ही इंपोर्टेंट है हम लोग इस बौर्ड के माध्यम से जानें कि जब सेना भरती होती है और वहां हम जब सेना भरती देने जाते हैं तो किन बातों को सबसे अध्यान में रखना है और किन बातों को नजदव्दाज करना है तो आइए हम इस बौर्ड के माध्यम से जानते हैं तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है सेना बहाली में होने वाली प्रक्रिया हमें यह पता मने कोई भी दिक्कत ना हो सबसे पहले जब हम सेना भाली में जाते हैं तो हमें पता है कि हमारे रिपोर्टिंग टाइम होता है वह कितना होता है दो बजे एम यानि कि मॉर्मी हमें दो बजे रिपोर्टिंग टाइम दिया होता है जब हम लोग सेना बाली में जाते हैं लेकिन ह जो लड़के दो बज़े आते हैं किंकि वहां। िधियान दखते हुए आपको सबसे पहले बीड़ारे तो आपको एक बज़े के लमसम ग्राउंन Разवे आपका नंबर हो सकता है कि बहुत लोगों पीछे आएगा लेकिंगे उससे चिंता नहीं करने हैं तो सबसे पहले हम लोग जब बहाली में जाते हैं तो यह आप जो ट्रेक देख रहे हो यह त्रेक हमारा ग्राउंड के बहार की प्रेक होता है यानि कि अगरा पुराची से दे रहे हो तो यह मौराबादी का ग्राउंड समझ जाओ मौराबादी का वो ग्राउंड जहां पर आपको बिठाया जाता है एजस्ट इविलियर यानि कि इंट्री आगे में नहीं होती है तो इस तरह के बच्चे वहां पर बहुत सारे बच्चे हर जिले के जिस जिले का दोड़ होता है वहां के बच्ची इस तरह पेखे हुए होते हैं वहां पर आपको सबसे जरूरी बातों को समझनी है कि आपका जितना भी डॉकुमेंट्स होता है सबका फोटोपी आपके पास होना चाहिए और सबसे इंपोटेंट बात मेरे दोस्त कि आपके पास 10 का मार्विट होनी ही चाहिए क्योंकि सेना की भाली में वहां पर जो फोजी खड़े होते हैं वह बहुत से ऐसे मुर्ख और मेरायक बच्चे भी होते हैं जो वहां से टुटकर फोटोपी करवाने जाते हैं रहे बजे रात को तो ऐसी गलती आपना करें आप आपके पास फोटोपी हर डोकुमेंट सो होना चाहिए तो यहां पे जब हम लोग ध्यान से देखिएगा जब हम लोग यहां पे एज शीरियल बठा जाते हैं तो फिर जब टाइमिंग आगे बढ़ता है यानि कि चार या तीन बजे वहां पे हम लोगा इंडरी होता है तो इस तरह से लाइन से हम लोग करम से आते हैं यकीना सबसे पहले होने वाली प्रक्रिया पर धांग देजेगा यहां पर कुछ प्रक्रिया इंपोर्टेंट होती है जिससे आप आगे लग सकते हैं क्योंकि जो सेना भाली में आगे लगते हैं यकीना और उनकी महां जबर्दस होती है तो वह एक्सिलेंट मार सकते हैं यदि रखिया जो बच्चे भाते से नहीं जाना चाहते हैं उनका हाइट में सब्सक्राइब सब्सक्राइब होने वाली है आपका हाइट में आप जैसे ही पास करते हैं उसके बाद और आपके हाथों में हाथ में एडिमिट कार्ड और मार्क शीट वहां पर चेक चेके जाता है तो आप पहले से ही मार्क शीट और अलक पाईल में निकालके रख लेएं कि आपको गडबड़ी नहीं मेरी बातों सब्सक्राइब बाले अटेंड कि आपको पता है यारों से तो मैंने इस बातों को देखा है उसके बाद जैसे ही आपका हाइट मेंसन होता है और आप सेलेक्ट होते हो तो सेकेंड वार आपको फिर से जून बाइजून बेठा दिया जाता है मलड़ा दूसरी बड़ी प्रकिरिया होने वाली क्या होती है आपका जिवांग अभाध कि अगर आपका प्रकिर्यां करेंड तो आपको हैं कभी से बिल और वार बैच के ना गुशह जाएं ऐसा वहत देखा है कि अदो अगर बलंग बगल वाले बैच में है तो आप उसी बैच में चल गए यह गलती भूल के बीना करें यह आपको अनक्वालिफाइब करवा देगी अगर आपको ध्यान देना है कि आपका बैच संख्या जो लग रहा हो कितना लग रहा है अगर आपका बैच संख्या लगने वाला है 289 तो आप खड़े होके पीछे बैच सकते हो क्योंकि इस देना वाली में 300 का बैच बनता है और 300 का यानि जो 298 नमबर कर रहा है यह सबसे पीछे होगा तो मेरी बातों को ध्यान से देखना है कि आपको इस समय ध्यान देखना है कि मेरा बैच आगे वाले को कितना पढ़ रहा है अगर आगे वाले को 15,45,47 इस तरह पढ़ रहा तो आप कमफर्ट हो आप भाही बैठा दाना यहाँ पर आपका चेस्ट नमर हो जाएगा यहाँ दो परक्रिया हो चुकी है पहला हाइड मेंसन और दूसरा चेस्ट पे और हाथ में वन लगता यह दो परकुर्य होने के बाद आपको तीसरा जगा भगल में घ्यमें दिया जाएगा यहाँ यहाँ पर आपको बोलेगा कि तुम लोग बेठेला हो भाहा को कुछ वी थना जतना ह्यां होधके वर्थ पे सबसें भड़ी घंक घर कषल बैठा बेठते हैं मेर यहां से बात की बहाली यहां से स्टाट हुई थी यहां पर बैठे हो यहां का जो घंटा है वह हो लग सकते हैं इसमें आपको वोजन यहां भूख भी लगेगा अपको यह सब करते रहना लेकिन नहीं करना है अब इसके बाद हम लोग का नया अफेस आता है हम लोग यहां से बठाने के बाद बच्चों को पीछे घुम कहा जाता है यहां पे ध्यान लगाने यह वाली बात है कि आप उठकर वह सुरूम जा सकते हो और वह सुरूम से आने के तुरत बात आप अपने दोस्तों से करके आगे बैठ सकते ओपर आप यहां पीछे रहेगे तो यह पीछे ही रहे जाओंगे वह आपके काबलियता पर करता है कि आप सुला सुमिटर कैसे बाता है तो यहां से उठने के बाद हमारी इंट्री करवाया जाती है आपको पता होगा जो नौजवान शेना भाली में होते हैं और वो बच्चे कम से कम 300 के बैच रहता है इतना बड़ा बैच होता है यह आपका बैच हो गया यहां से उठाने के बाद डारेक्ट आपको 16 सुमिटर का ग्रावने बिठाया जाएगा और यहां पे सबसे इंपोर्टेंट बात आपको ध्रान देनी है जीन बच्चों का हाग में टेटू होता है उन्हें उठवाया जाता है लेकिंग मेरी बातों ध्रान देज़ेगा जिसका भी टेटू यहां से लेकिं यहां पे है और एक इंसे कम है तो आपको उठने की ज़रूरत नहीं है नहीं बात जो रहा है तो आपको बीना देख़ेही अन्क्वालिफाइक माल लिया जाएगा उसके बास कैंद आपको बूद अच्छ से दोड़ आते हो आप पो उनकी बातों के ध्यान देना है लेकिन नजर शोला समीटर गराउंड में रखना है कि यहां पर लोग बहुत बातों को ध्यान नहीं देते हैं उपको गर जाते हैं वोगे लिटेरी वीनोड तो आपको ध्यान देखना है अपने हम लोग यहां पर दोड़ते हैं ना जितनी सबियार जादा स्पीड नहीं दोड़ना इससे आपको किसरा पड़ता है लगये जिसका इन होना चाहिए इक मिनिट दस से होना चाहिए आप Mang think सेपा उलें इससे नातर फिर्ट को हुआ अब और बज़नता है जो गए और यहां पर लाइन देखने हो ना यह को नहीं पता है यह फोजी लोग खड़े होते हैं जो कि आपको एक बीस के आने वाले अभियार्थियों को अंदर कर दे जाता है तो आपको जोड़ने का वोका नहीं दिया जाएगा हमारे चोनवान नोजवान यह सोच रहे होंगे कि हम एक प्रकता मत की जया कि आपको पकड़के अंदर धिक्र दिया जाएगा यानिकी इस ग्राउंड में अन्क्वालिफाइब बच्चों को डाल दिया जाता है तो आपको पहला राउंड एक मिट दस अंदर क्वालिफाइब कर जाना है जब आप सेकेंड राउंड चलते हो तो आ अप अपने से सेकेंड राल रिल करना या आपको अंदर करते हो तो में आपको झाड़ा थक्ता म्हों होगी तो यहीं सञत्या ऐम हो यानिकि ऐना पिछय जिलो पीछे आपागे आ सकते हो और आप आप सकते है अगर आपको एक्सेलेंट मारना है इसलिए मैं कहता हूं कि जब भी आप वर्काउट करते हो ग्रावन में तो इस तरह से पोजिशन को बना हुए रखना है कि आपका मेनद वहां पर बोले यकीनल जब आप तिसरा राउंड मारते हो तिसरा राउंड को पूरे स्पीट के साथ मारता है कि टीसरा राउंड को पुरे श्पीड के साथ म्हान है तीसरा राउंड कम्प्लीट होना चाहिए तीन मिनट पचास सेकेंड के अंदर यकीनल तो आपका पडिकत होता है तो आप सब्सक्राइब हो जाता है आपको ज्यादा हरास्मेंट होती है लेकिन वही हो कहते हैं कि सपने में देखा था जिसको आज वही दिर आया है तो माता पीता को याद करना है गुरु की बात के विश्वास रखना है और शाणा भारता माता की चला लाके दोड जाना है और जैसे यह आप चोथाराण दोड़ते हो आपके सामने बहुत सब्सक्राण के बहुत कम बच्छी होते हैं और आपको पूरी जी जान लगा के चोथ मारी देना है और आप पांच मिनट या आच मिनट तीस सेकंड के अंदर पालिफाइब कर जाओगे तो आप एक्सिलेंट गूर्ड में गुष जाओगे फिर आपको जिन्दगी में आगे इन बातों पर आपको ध्यान बसे ही देना है कि आप पर इंटरी से लेकर हाइट में चेश नंबर बैठना और 16 मिटर ग्राउंड में इंटरी करना इन सब्सक्राइब को ध्यान से देख लेना वीडियो को समझ लेना और सबसे इंपोर्टिट बात में यहीं कहूंगा कि बात 16 सब्सक्राइब कोई भी बात मत करना अपने दोस्ते एनर्जी को बचाए रखना इसी के साथ में विजा लेना चाहता हूं अपने कमाड़ों के सब्सक्राइब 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 क